गुम्ला जिले के प्रसिद्ध सीरा सीता नाले धाम में देश भरके कई राज्यों के हजारु सर्ना धर्मावलंबियों गुरुवार को सिरा सीता नाले पहुच कर पूरी श्रधा भक्ती महाव के साथ सुष्टिकर्ता मा चला एवं एवं बाबा धर्मेश की पूजा अर्चना कर सुख सम्रिद्धीवा शांती की काम ना किये पवित्र तीर्थ स्थली सिरा सीता नाले में देश भर के कई राज्य के धर्मावलंबियों ने पहुच पूजा अर्चना किया इस दोरान संपूर्ण सर्ना आदिवासियों के सुख शांती एवं समाच के विकास के लिए सामुहिक रूप से वंधनते मांगी गई करते हुए कहा कि सर्ना धर्म समाच को सर्ना धर्म समाच के विकास के साथ साथ राजनीतिक कतिविधियों में भी पैनी नजर रटने की आवश्यक्ता है वर्तमान समय में सर्ना धर्म समाच के लोगों को राजनीतिक शिकार बनाया जा रहा है समाच के ही कुछ तथाकतित लोगों के द्वारा समाच को बांटने का भी प्रयास किया जा रहा है जिसे हमें पहचानने की और जानने की भी आवश्यक्ता है आज सर्णा समाज कई विकट परिस्थितियों से जूज रहा है आज हमारे समाज का आवाज उठाने वाला एक भी व्यक्ति खड़ा नहीं है राजनीती रोटी सेखने के लिए तथाकत कई राजनेता सामने आते हैं लेकिन सभी राजनीतिक रोटी सेखते हुए सिर्फ अपने स्वार्थ की पूर्ति करते हैं जिसे हमें पहचानने की आवश्यक्ता है चैन्पूर्थ प्रखन सिर्फिता नाले में हमारे सरना समाज के लोगों का धार्मी कस्तल है और इस धार्मी कस्तल का समगर विकास मने विधायक द्वारा किया जाएगा उन्होंने अस्वर्स्त भी किया है कि आने वला समय में उस छेतर में जो भी उनके विकास के काम होंगे निशीत रुप से उनके दोरा विकास किया जाएगा और इसके लिए जो भी प्रयास होगा किया जाएगा अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दवाना न भूले